करते हैं वो चीज़ करो ना फिर वारेंट निकालो और नहीं तो मैं यहां से नहीं हिल रही हूं और तुम मुझे उस गारी में पिछाओगे तो तुम्हें कितना भी कर चार्ज लगाऊंगी मैं और पुलिस को नहीं तुम्हें लगाऊंगी समझें इधर आगे हैं तुम्हें जो ओरिंग निकालो मुझे दिखाओ कि किस अधार पर मुझे यहां से हटा रहे हो नहीं तुम में नहीं अटूंगी और देखना आपको सारो का चाहिए आपने जो आज हाट उठाया ना आपने जो प्रेंगा जी पर हाथ उठाया पर किस अधार प इसको पर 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 दो पर दो मुझे आधार दो मुझे ओडर दिखाओ मुझे वर्रेंट दिखाओ दिखाओ और अगर नहीं है तुम्हारे पास और हथा पाई करनेगी हम चार लोग हैं दिखाओ मजे लीगल बेसे जबना क्या समझ रखा है लोगों को मान सकते हो किसानों को कुचल सकते हो तो समझ रखा है कि हमें भी रोक लोगे लखीमपूर में किसान नरसंगार हुआ है आप जा रही हैं मिलने आपके मन में क्या भावना हैं अभी देखें जिस तरह से इस देश में किसानों को कुचला जा रहा है तो एक दम उसके लिए लवजी नहीं है कई महीनों से किसान अपनी अवाज उठा रहा है कि उसके साथ गलत हो रहा है सरकार सुनने को राजी नहीं है आज जो हुआ वो दिखाता है कि ये सरकार एक दम किसानों को पुचलने की राजनीती कर रही है किसानों को खत्म करने की राजनीती कर रही है और ये देश किसानों का देश है, ये बीजेपी की विचारधारा की जागीर नहीं है, किसानों का देश है, किसानों ने बनाया है, किसानों ने सीचा है पुलिस ने आपके उपर बल प्रयोग किया, आपके कारेकरताओं को वहां रोकने की कोशिश किया, आपको गाड़ी बदलनी पड़ी जब बल प्रयोग करना पड़ता है ना इसका मतलब है कि नेतिक आधार सरकार और पुलिस खोड़ चुकी है मैं अपने घर से निकल कर कोई अपराद करने नहीं जा रही हूं, मैं सिर्फ उन पीड़तों के परिवारों से मिलने जा रही हूं, उनकी आशू पोचने जा रही हूं, इसमें कौन सी बुराई है, क्या गलत कर रही हूं मैं, और कर रही हूं तो आपके पास औरोर होना आप रोक रहे है मुझे गाडी को रोक रहे है और आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्स्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना पूलें